नमस्कार दोस्तों, Current affairs revision for prelim दो हज़ार उन्नीस में आपका स्वागत है। एनवायरनमेंट की रिवीजन का ये हमारा दसवां लेक्चर है। इस वीडियो में हम मार्च महीने के एनवायरनमेंट से संबंधित Current Affairs को रिवाइज करेंगे। पीडीएफ देखो आप टेलीग्राम चैनल के अलावा अपनी जो वेबसाइट है only I A S dot in, फिर से बोलता हूँ only I A S dot in, इस वेबसाइट पे जाके आप डाउनलोड पे क्लिक करके सारी रिवीजन वीडियोस की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। लिंक इस वेबसाइट का नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है। डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले छोटी सी इन्फॉर्मेशन, आप Political science कोर्स और मेंस बूस्टर प्रोग्राम ज्वाइन कर सकते हो video dot only I S dot in पर जाके। कोई डाउट हो, कोई क्वेरी हो तो आप सेंड कर सकते हो only I S sales at the rate Gmail dot com पर। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इंपॉर्टेंट आर्टिकल रेड सैंडर्स के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? देखो, अभी तक रेड सैंडर्स के एक्सपोर्ट पर रोक लगी थी, लेकिन अब डी जी एफ टी, पूरा नाम है Directorate General of Foreign Trade, जो कि Ministry of Commerce and Industry के अधीन आती है, इस बॉडी ने अब अपनी एक्सपोर्ट पॉलिसी में फेरबदल किया है। अब अगर देखो रेड सैंडर्स को कल्टीवेबल लैंड से ऑब्टेन किया है तो रेड सैंडर्स का एक्सपोर्ट हो सकेगा। रेड सैंडर्स के बारे में हम बेसिक इंफॉर्मेशन जान लेते हैं। साइंटिफिक नेम है टेराकार्पस सेंटालिनस और कॉमन नेम्स हैं रेड सैंडर्स, रेड सैंडलवुड और सॉन्डर्स वुड। कहाँ पे मिलता है? नेचुरली देखो रेड सैंडर्स साउथ इंडिया में जो ईस्टर्न घाट है, ईस्टर्न घाट के साउदर्न एरिया में ये मिलता है। और इस ट्री की वैल्यू काफ़ी ज़्यादा है, रेड कलर का होती है इसकी लकड़ी और इस रेड सैंडर्स की लकड़ी से सुगंध नहीं आती, मतलब ये एरोमेटिक नहीं है। क्वेश्चन यूपीएससी पूछ सकती है, क्या रेड सैंडर्स एरोमेटिक है या फिर नहीं है? नहीं, ये एरोमेटिक नहीं है। और देखो रेड सैंडर्स को आप कंफ्यूज मत कीजिएगा सैंडलवुड से। साउथ इंडिया में नेचुरली एक और पेड़ होता है सेंटालम सैंडलवुड, ये एरोमेटिक है। सैंडलवुड का ऑयल भी आपने सुना होगा, इससे सुगंध आती है। इसको आप कंफ्यूज मत कीजिएगा रेड सैंडर्स से, क्योंकि दोनों साउथ इंडिया में ही मिलते हैं। रेड सैंडर्स की लकड़ी देखो काफ़ी ज़्यादा प्रीशियस होती है। चाइना में बहुत डिमांड है रेड सैंडर्स की लकड़ी की फर्नीचर बनाने के लिए। इवन जापान में भी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स में रेड सैंडर्स की लकड़ी का इस्तेमाल होता है। क्योंकि एक्सपोर्ट नहीं, पहले एक्सपोर्ट पे बैन लगा हुआ था रेड सैंडर्स के, तो इस वजह से स्मगलिंग काफ़ी ज़्यादा होती थी इंडिया से रेड सैंडर्स की दूसरे देशों में। एक बार तो एक इंसिडेंस भी हो गया था, कुछ लोगों की डेथ हो गई थी, वो जंगल से रेड सैंडर्स की लकड़ी चुरा रहे थे पेड़ों को काट के, तो फॉरेस्ट ऑफिशियल्स ने फायरिंग कर दी थी, काफ़ी कंट्रोवर्सी जनरेट हो गई थी। काफ़ी महंगी होती है रेड सैंडर्स की लकड़ी और आई you C N की रेड लिस्ट में ये नॉन थ्रेटेंड कैटेगरी में आती है। यहाँ पे देखो रेड सैंडर्स आई you C N की रेड लिस्ट में नॉन थ्रेटेंड कैटेगरी में आता है।
अब हम थोड़ा सा जान लेते हैं सेंटालम सैंडलवुड के बारे में। इससे आप कंफ्यूज मत कीजिएगा रेड सैंडर्स को, इसीलिए इसके बारे में भी आप थोड़ा सा जान लीजिए। सैंडलवुड ये जो है ये देखो जीनस सेंटालम कैटेगरी में आता है, स्पीसीज का नाम है ये ट्री की, और इस स्पीसीज में ये सैंडलवुड ट्री आता है। सैंडलवुड ट्री की जो लकड़ी होती है वो भारी होती है, येलो कलर की होती है, फाइन ग्रेनिंग होती है और एरोमेटिक होती है। रेड सैंडर्स की एरोमेटिक नहीं होती, लेकिन सैंडलवुड की एरोमेटिक होती है। रेड सैंडर्स की लकड़ी का रंग रेड होता है, लेकिन सैंडलवुड की लकड़ी का रंग येलो होता है। सैंडलवुड जो है वो सेकंड मोस्ट एक्सपेंसिव वुड है वर्ल्ड में, किसके बाद? अफ्रीकन ब्लैकवुड के बाद। लास्ट पॉइंट तो यही है, सैंडलवुड से जो लकड़ी प्राप्त की जाती है या फिर ऑयल प्राप्त किया जाता है उसमें काफ़ी एरोमा रहता है बहुत लंबे समय तक। तो ये हमने आर्टिकल डिस्कस किया रेड सैंडर्स के बारे में। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल सतत स्कीम के बारे में है। कंटेस्ट की बात बाद में करेंगे, पहले स्कीम के बारे में जानते हैं। देखो हमारे देश में हर साल बासठ million metric ton waste generate होता है। अगर इसमें से कुछ वेस्ट को हम एज ए फ्यूल इस्तेमाल कर सकें और उस फ्यूल की सहायता से हमारे देश में व्हीकल्स चलें तो कितना फ़ायदा होगा। एक तो देखो ऑयल की कंजम्पशन कम होगी और दूसरा वेस्ट को हम ठीक से मैनेज नहीं कर पाते, इस वजह से पोल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। दोनों चीज़ों को एड्रेस किया जा सकेगा। तो इसी सोच के साथ आगे बढ़ते हुए Ministry of Petroleum and Natural Gas के द्वारा ये स्कीम लॉन्च की गई थी सतत। पूरा नाम है इस स्कीम का Sustainable Alternative Towards Affordable Transportation Scheme. और अगर इस स्कीम को ठीक से इंप्लीमेंट किया जाता है तो जॉब क्रिएशन भी काफ़ी ज़्यादा होगा हमारे देश में और व्हीकुलर एमिशन यानी व्हीकुलर जो पोल्यूशन है वो भी कम होगा। होगा क्या इस स्कीम में? इस स्कीम में देखो Ministry of Petroleum and Natural Gas encourage करेगी कंप्रेस्ड बायोगैस से संबंधित एंटरप्रेन्योर्स को कि भैया आप आइए और कंप्रेस्ड बायोगैस से संबंधित प्रोजेक्ट इस्टेब्लिश कीजिए और कंप्रेस्ड बायोगैस से संबंधित प्रोजेक्ट इस्टेब्लिश करने के लिए हम आपकी मदद करेंगे और बाद में उसी कंप्रेस्ड बायोगैस का इस्तेमाल किया जाएगा ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर में फ्यूल के लिए। तो क्वेश्चन कंप्रेस्ड बायोगैस के बारे में भी बन सकता है। बायोगैस को देखो नेचुरली प्रोड्यूस किया जाता है कैसे? एग्रीकल्चर रेजिड्यूज, कैटल डंग मतलब कैटल का जो गोबर होता है, sugar cane, municipal solid waste, sewage treatment plant waste, ये जो सारा वेस्ट होता है इस वेस्ट को अगर देखो डिकम्पोज किया जाए ऑक्सीजन की एब्सेंस में, समझ गए? फिर से बोलता हूं, ये सारा जो वेस्ट है इसको अगर डिकम्पोज किया जाए ऑक्सीजन की एब्सेंस में तो बायोगैस को प्रोड्यूस किया जा सकता है। डिकम्पोज का मतलब सिंपल है, अगर समझ ना आया हो तो। डिकम्पोज का मतलब सड़ना, मतलब ये सारा जो कूड़ा है उसको सड़ने के लिए छोड़ दिया जाता है ऑक्सीजन की एब्सेंस में, तो बायोगैस जनरेट हो जाती है। और अगर प्योर कर दिया जाए और उसे कंप्रेस कर दिया जाए तो उसे कहा जाएगा कंप्रेस्ड बायोगैस। यानी बायोगैस को प्योर कर दिया गया, प्यूरिफिकेशन हो गई, उसके बाद कंप्रेस कर दिया गया तो वो कहलाएगी कंप्रेस्ड बायोगैस। और इस कंप्रेस्ड बायोगैस में मीथेन का जो कंटेंट होता है ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट होता है। लास्ट में एक इंपॉर्टेंट बात यह भी बोली जाती है, देखो अभी नेचुरल गैस का इस्तेमाल होता है व्हीकल्स के द्वारा एनर्जी के लिए। कंप्रेस्ड बायोगैस का जो एनर्जी पोटेंशियल या फिर कंपोजिशन है वो नेचुरल गैस के समान ही है। इसी वजह से कहा जाता है जो कंप्रेस्ड बायोगैस है वो एक बहुत ही अच्छा अल्टरनेटिव और रिन्यूएबल ऑटोमोटिव फ्यूल का काम कर सकता है। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया सतत स्कीम के बारे में। चलते हैं आगे। Next article centre for wild life rehabilitation and conservation के बारे में है। इस सेंटर को देखो इस्टेब्लिश किया गया था दो हज़ार दो में। कहाँ पे है ये सेंटर? ये centre Kaziranga national park Assam में है। किस मकसद के साथ centre for wild life rehabilitation and conservation को इस्टेब्लिश किया गया था? देखो बहुत से वाइल्ड एनिमल्स जो किसी कारणवश डिस्प्लेस हो जाते हैं, मतलब उनको अपना हैबिटेट छोड़ना पड़ता है। रीजन कोई भी हो सकता है, फॉर एग्जांपल कोई फ्लड आ जाए या फिर किसी ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से। तो ऐसे जो वाइल्ड एनिमल्स होते हैं वो दूसरी जगह पे जब जाते हैं उनका सर्वाइवल मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे एनिमल्स को लाया जाता है इस सेंटर में उनके स्ट्रेस को दूर करने के लिए, ताकि वो सर्वाइव कर सकें। एक बार ऐसे एनिमल्स को स्टेबलाइज कर दिया जाता है तो बाद में उनको फिर से वाइल्ड में छोड़ दिया जाता है, यानी जंगल में छोड़ दिया जाता है। Centre for wild life rehabilitation and conservation को इस्टेब्लिश किया गया था Assam forest department, wild life trust of India और international fund for animal welfare के द्वारा मिलकर। ये रिकॉग्नाइज्ड है सेंट्रल जू अथॉरिटी से भी। एक बार हम काजीरंगा नेशनल पार्क के बारे में भी थोड़ा सा देख लेते हैं। काफ़ी बार वैसे हमने डिस्कस किया है काजीरंगा नेशनल पार्क के बारे में, लेकिन जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। देखो ये असम के गोलाघाट और नागांव डिस्ट्रिक्ट्स में आता है। वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, इसे यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दिया हुआ है। वर्ल्ड के दो तिहाई जो वन हॉर्न राइनो है वो यहीं पर मिलते हैं। राइनो आयुषियन की रेड लिस्ट के हिसाब से वल्नरेबल कैटेगरी में आता है। यहाँ पे टाइगर भी बहुत ज़्यादा है। काजीरंगा में टाइगर की डेंसिटी हाईएस्ट है। दो हज़ार छह में काजीरंगा नेशनल पार्क को टाइगर रिजर्व भी डिक्लेयर किया गया था। पार्क में राइनो और टाइगर्स के अलावा elephants, wild water buffalo, swamp deer ये सब भी देखने को मिलते हैं। बर्ड लाइफ इंटरनेशनल ने काजीरंगा नेशनल पार्क को इंपॉर्टेंट बर्ड एरिया का दर्जा दिया हुआ है। और ये Kaziranga national park eastern Himalayan biodiversity hotspot के एज पर आता है। फ्लोरा की बात करें, मतलब पेड़ पौधों की बात करें तो ऊंची ऊंची elephant grass, marshland, dense tropical moist broadleaf forest, ये सब यहाँ पर देखने को मिलते हैं। और काजीरंगा नेशनल पार्क के एज से ब्रह्मपुत्र रिवर भी गुजरती है। इसके अलावा इस पार्क के अंदर भी छोटी छोटी काफ़ी सारी वाटर बॉडीज़ हैं। तो ये हमने काजीरंगा नेशनल पार्क के बारे में डिस्कस किया। आप इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। इस क्वेश्चन का आंसर काजीरंगा नेशनल पार्क ही है, अभी अभी हमने डिस्कस किया। आपको बताना है इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है। एक ऐसा नेशनल पार्क जो कि बिग फाइव के लिए फेमस है, यानी rhino, tiger, elephant, Asiatic wild buffalo और ईस्टर्न स्वैम्प डियर, इन पांचों बड़े एनिमल्स के लिए फेमस है ये नेशनल पार्क। और ये one of the oldest wild life conservancy reserve है। आपको बताना है इनमें से कौन सा नेशनल पार्क सही आंसर है। तो डी यानी काजीरंगा नेशनल पार्क सही आंसर है। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल कोल वेटलैंड्स के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? देखो, केरला की सरकार प्लान कर रही है श्रिम्प फार्म्स को प्रमोट किया जाए कोल वेटलैंड्स में। पहले आप लोकेशन देख लीजिए, केरल में है ये कोल वेटलैंड्स। अगर यू पी एस सी पूछे कोल वेटलैंड्स कहां पर है, केरल में है। यहां पर श्रिम्प फार्म्स को प्रमोट किया जा सकता है, केरल सरकार के द्वारा ऐसा विचार किया जा रहा है। श्रिम्प मतलब एक प्रकार से झींगा हिंदी में कहते हैं, और केकड़ा भी आप कह सकते हो, दस पैरों का जानवर जिसे खाया जाता है। कोल वेटलैंड्स, इसका एरिया है thirteen thousand six thirty two hectare. Kerala के दो जिलों में फैला हुआ है, थ्रिसुर और मालापुरम। ये एक रामसर साइट है और बर्ड लाइफ इंटरनेशनल के द्वारा इसे इंपॉर्टेंट बर्ड एरिया का स्टेटस भी दिया हुआ है। केरल का चालीस परसेंट जो राइस प्रोड्यूस होता है वो कोल वेटलैंड से ही होता है, और सेंट्रल एशिया से जो पक्षी माइग्रेट करते हैं वो यहाँ पर रुकते हैं। काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट फ्रेश वाटर फिशेज भी यहाँ पर मिलती है कोल वेटलैंड्स में। लेकिन पिछले काफ़ी समय से सैंड माइनिंग की वजह से और दूसरी मैन मेड एक्टिविटीज़ की वजह से जो कोल वेटलैंड्स हैं काफ़ी डिग्रेड हो रहा है। ये एक चिंता की बात है। आर्टिकल डिस्कस किया कोल वेटलैंड्स के बारे में। अब हम चलते हैं आगे। Next article world wild life day के बारे में है। देखो, तीन मार्च को साइट्स कन्वेंशन साइन हुई थी। साइट्स का पूरा नाम है convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora. ये कन्वेंशन साइन हुई थी तीन मार्च को, इसीलिए तीन मार्च को United Nations world wild life day मनाया जाता है। एम होता है वर्ल्ड के वाइल्ड एनिमल्स और प्लांट्स के बारे में जागरूकता फैलाना। थीम थी दो हज़ार उन्नीस की life below water for people and planet. Theme जो है अलाइन करती है United Nations sustainable development goals का जो गोल नंबर फोर्टीन है उस गोल से अलाइन करती है थीम। वैसे है क्या सस्टेनेबल डेवलपमेंट्स का गोल नंबर फोर्टीन? ओशियंस को कंजर्व करना, मैरीन रिसोर्सेज को कंजर्व करना, ये सब बातें कही गई हैं फोर्टीन नंबर गोल में। तो ये हमने आर्टिकल डिस्कस किया वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे के बारे में। Next article international coral reef initiative के बारे में है, यानी आई सी आर आई। ये देखो एक इनफॉर्मल पार्टनरशिप है विभिन्न देशों के बीच और ऑर्गेनाइजेशंस के बीच है। इंटरनेशनल कोरल रीफ इनिशिएटिव में मेंबर्स की संख्या है सिक्सटी और इंडिया भी इसका मेंबर है। अगर यू पी एस सी क्वेश्चन पूछे क्या ये कोई इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है या फिर यू एन का ऑर्गन है, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। ये एक इनफॉर्मल पार्टनरशिप है। ये ऑर्गेनाइजेशन फोकस करती है दुनिया में कोरल रीफ को प्रिजर्व करना और कोरल रीफ से संबंधित जो इकोसिस्टम है उनको भी प्रिजर्व करना। इसी दिशा में एफर्ट्स लगाए जाते हैं इस आई सी आर आई के द्वारा। वैसे तो देखो ये इनफॉर्मल पार्टनरशिप है, लेकिन कोरल रीफ को बचाने की दिशा में जो काम किए जाते हैं आई सी आर आई के द्वारा, उन कामों को काफ़ी बार यूनाइटेड नेशंस के डॉक्यूमेंट्स में जगह मिलती है। ये ऑर्गेनाइजेशन अवेयरनेस भी फैलाती है कोरल रीफ्स की इंपॉर्टेंस क्यों ज़्यादा है इन्वायरमेंट सस्टेनेबिलिटी के लिए, फूड सिक्योरिटी के लिए और सोशल और कल्चरल वेलबींग के लिए भी। इसे इस्टेब्लिश किया गया था नाइनटीन नाइंटी फोर में जब आठ देश एक साथ आए थे, Australia, France, Japan, Jamaica, Philippines, Sweden, United Kingdom और United States of America. India member है आई सी आर आई का, जैसा हमने डिस्कस किया। इस ऑर्गेनाइजेशन को देखो अनाउंस किया गया था दो कॉन्फ्रेंसेस के दौरान। पहली कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज हुई थी नाइनटीन नाइंटी फोर दिसंबर में, first conference of the parties of the convention on biological diversity. इस कॉन्फ्रेंस में इंटरनेशनल कोरल रीफ इनिशिएटिव को इस्टाब्लिश करने को लेकर अनाउंसमेंट हुई थी और उसके बाद अप्रैल नाइनटीन नाइंटी फाइव में high level segment of intersessional meeting of the U N commission on sustainable development, इस मीटिंग में भी इंटरनेशनल कोरल रीफ इनिशिएटिव के बारे में अनाउंसमेंट हुई थी। चलते हैं आगे। Next article annual frontiers report दो हज़ार उन्नीस के बारे में है। ये रिपोर्ट जारी की जाती है यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट असेंबली के द्वारा। इस ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर है नैरोबी में। अभी फिलहाल कंटेक्स्ट ये है, इस लेटेस्ट रिपोर्ट में नाइट्रोजन पोल्यूशन के ऊपर एक चैप्टर ऐड किया गया है। रिपोर्ट में कहा गया है agriculture, livestock, transport, industry, energy sector, इन सभी सेक्टर्स की बढ़ती डिमांड के कारण जो रिएक्टिव नाइट्रोजन है, रिएक्टिव नाइट्रोजन की मात्रा एटमॉस्फेयर में बढ़ती जा रही है। Ammonia, nitrate, nitric oxide, nitrous oxide, nitrogen के ये जो कंपाउंड्स हैं इनकी मात्रा एटमॉस्फेयर में बढ़ती जा रही है, जो कि एक चिंता की बात है। एन टू ओ देखो कार्बन डाइऑक्साइड से तीन सौ गुना ज़्यादा पोटेंट ग्रीन हाउस गैस है। अब क्वेश्चन ये उठता है ऐसा हो क्यों रहा है, मतलब नाइट्रोजन पोल्यूशन ज़्यादा क्यों होने लगा है?
देखो, किसान फर्टिलाइजर्स में नाइट्रोजन का इस्तेमाल करते हैं सोइल की प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज करने के लिए, फसलों की पैदावार को बढ़ाने के लिए, लेकिन ओवर यूज होने लगा है नाइट्रोजन का एज ए फर्टिलाइजर के तौर पर। तो इस वजह से नाइट्रोजन का फर्टिलाइजर के तौर पे इस्तेमाल फायदे की बजाय अब नुकसान करने लगा है। सिर्फ तैंतीस परसेंट राइस या फिर वीट की फसल के लिए नाइट्रोजन को एज ए फर्टिलाइजर के तौर पे जो इस्तेमाल किया जाता है, सिर्फ तैंतीस परसेंट नाइट्रोजन का इस्तेमाल हो पाता है। बाकी नाइट्रोजन जो है वो कंपाउंड्स के फॉर्म में एटमॉस्फेयर में एमिट हो जाती है, जिससे नाइट्रोजन का जो पोल्यूशन है वो बढ़ता जा रहा है। अगर और ज़्यादा हम बात करें नाइट्रोजन पोल्यूशन के बारे में, एन एच थ्री यानी ammonia, nitrogen oxide N O two, ये देखो रिलीज होती हैं केमिकल फर्टिलाइजर्स की वजह से, livestock manures, burning fossil fuels, ये सब सोर्स हैं एन एच थ्री के और एन ओ टू के। काफ़ी बार यू पी एस सी पूछती है क्वेश्चन कि अमोनिया के इनमें से कौन से सोर्सेज हैं या फिर एन ओ टू के इनमें से कौन से सोर्सेज हैं। तो सोर्सेज पे आपने नज़र डाल ली, केमिकल फर्टिलाइजर्स, लाइवस्टॉक मैन्योर और बर्निंग फॉसिल फ्यूल्स। इनसे नुकसान क्या होता है नाइट्रोजन पोल्यूशन की वजह से? देखो, रिवर्स का पोल्यूशन होता है, seas, ozone depletion, health, economy, livelihood, इन सब पर फर्क पड़ता है। हेल्थ की स्पेसिफिकली बात करें तो काफ़ी तरह के रिस्पायरेटरी डिजीज हो जाते हैं, हार्ट कंडीशंस वर्सन हो जाती हैं यानी और ज़्यादा ख़राब हो जाती है। और नाइट्रोस ऑक्साइड तो एक ग्रीन हाउस गैस भी है जिससे ओजोन लेयर डिप्लीट होती है, यानी जो एन टू ओ है ये एन टू ओ एक ओजोन लेयर डिप्लीटिंग गैस है। और नाइट्रेट से भी रिवर्स पोल्यूट होती हैं, सीज पोल्यूट होते हैं, ह्यूमंस को, फिश को, कोरल रीफ्स को, प्लांट लाइफ को काफ़ी रिस्क है नाइट्रेट्स की वजह से भी। इवन यूट्रोफिकेशन भी होता है। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया एनुअल फ्रंटियर्स रिपोर्ट दो हज़ार उन्नीस के बारे में। चलते हैं आगे। Next article clown fish hatchery के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? National Bureau of Fish Genetic Resources के द्वारा एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया है कोस्टल महाराष्ट्र में, और इस प्रोजेक्ट का एम ये है विलेजर्स को ट्रेनिंग प्रोवाइड करना, कैसे वो क्लाउन फिश मछली का ट्रेड कर सकते हैं। हम बात करें क्लाउन फिश के बारे में, क्लाउन फिश को देखो एनिमोन फिश के नाम से भी जाना जाता है। आपने इस फिश को काफ़ी बार देखा होगा एक्वेरियम्स में। ये मछली जानी जाती है अपनी सिम्बायोटिक म्यूचुअलिज्म रिलेशनशिप के लिए। ये जो क्लाउन फिश है वो सी एनिमोन के साथ म्यूचुअलिज्म की रिलेशनशिप बनाती है। यहाँ पर देखो, ये जो आपको घास टाइप का दिख रहा है ये क्या है? ये है सी एनिमोन। और ये मछली कौन सी है? ये है क्लाउन फिश।
दोनों म्यूचुअलिज्म की रिलेशनशिप बनाती हैं। ये मछली यहाँ पे सी एनिमन में छुप जाती है, इससे जेब्रा फिश जो है वो खा नहीं पाती क्लाउन फिश को, और बदले में ये जो घास टाइप की चीज़ है सी एनिमन, इसको क्या फ़ायदा होता है? एक तो देखो क्लाउन फिश यहाँ पे मौजूद रहती है तो साफ सफाई हो जाती है सी एनिमन की। दूसरा, क्लाउन फिश के वेस्ट से न्यूट्रिएंट्स मिल जाते हैं सी एनिमन को, तो दोनों सिम्बायोटिक म्यूचुअलिज्म रिलेशनशिप बनाते हैं। और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हम डिस्कस करें क्लाउन फिश के बारे में, जैसा हमने डिस्कस किया एक्वेरियम्स में ज़्यादातर समय ये मछली देखने को मिलती है और yellow colour, orange colour, reddish colour या फिर ब्लैकिश कलर की ये मछली हो सकती है। काफ़ी सारी मछलियों के ऊपर वाइट कलर का बार या फिर पैच भी होता है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये वाइट कलर का बार है और मछली का कलर ऑरेंज है। तो मुंबई में क्लाउन फिश हैचरी भी इस्टाब्लिश की जाएगी इस पर्पज़ के लिए। हैचरी मतलब वो जगह जहाँ पे अंडों को हैच किया जाता है, अंडों को सेया जाता है। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया क्लाउन फिश हैचरी के बारे में। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल वुड स्नेक के बारे में है। वुड स्नेक की स्पीसीज को अंतिम बार देखा गया था अठारह सौ अठहत्तर में। अब एक सौ चालीस सालों के बाद रिसर्चर्स के द्वारा फिर से देखा गया है वुड स्नेक की स्पीसीज को। कहाँ पर? एक सर्वे कंडक्ट किया गया था मेगामलाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में, और इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में देखा गया है वुड स्नेक की स्पीसीज को एक सौ चालीस सालों के बाद। ये जो वुड स्नेक है ये देखो नेचुरली या तो मिलता है सिर्फ मेघामलाई फॉरेस्ट में या फिर पेरियार टाइगर रिजर्व लैंडस्केप में। इसका साइंटिफिक नेम है जाइलोफिस इंडिकस और पूरी तरह से ब्राउन है ये कलर में वुड स्नेक। हम अगर बात करें मेघामलाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की, ये देखो तमिलनाडु के थेनी डिस्ट्रिक्ट में है। अच्छा, आप एक बात बताइए, थेनी डिस्ट्रिक्ट काफ़ी बार सुर्खियों में आता है, किस वजह से आता है? आप काफ़ी बार नाम सुनते होंगे थेनी डिस्ट्रिक्ट्स, बोधी हिल्स। देखो थेनी डिस्ट्रिक्ट के बोधी हिल्स में न्यूट्रिनो ऑब्जर्वेटरी है, इंडिया बेस्ड न्यूट्रिनो ऑब्जर्वेटरी, जिसको लेके प्रोटेस्ट होता रहता है। वहाँ के जो लोकल विलेजर्स हैं उनके कंसर्न्स हैं उस ऑब्जर्वेटरी को लेके, इसी वजह से जो ये थेनी डिस्ट्रिक्ट है ये सुर्खियों में आता रहता है। केरल और तमिलनाडु के बॉर्डर पे है। तो इस डिस्ट्रिक्ट में है मेघामलाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। ये एक प्रकार से बफर का काम करती है ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। एक तरफ पेरियर टाइगर रिजर्व और दूसरी तरफ grizzled squirrel wild life sanctuary. तो grizzled squirrel wild life sanctuary और पेरियर टाइगर रिजर्व, इन दोनों के बीच बफर का काम करती है मेघामलाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। और मेघामलाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में रेयर ग्रेट इंडिया हॉर्नबिल्स भी देखने को मिलते हैं। और इसके अलावा मेघामलाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में ग्रिजल्ड जायंट स्क्विरल भी देखने को मिलती है। स्क्विरल का मतलब होता है गिलहरी, ये जो तस्वीर आप देख रहे हो।
तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया मेघामलाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में और वुड स्नेक के बारे में। चलते हैं आगे। आर्टिकल स्टारी ड्वार्फ फ्रॉग के बारे में है। स्टारी इसलिए क्योंकि आप इस मेंढक को ध्यान से देखिए, ये जो पोर्शन है ये स्टार की तरह लगता है, और ड्वार्फ इसलिए क्योंकि साइज इस मेंढक का बहुत ही छोटा है, अंगूठे के नाखून के जितना इस मेंढक का साइज है। साइंटिस्ट ने इस मेंढक को डिस्कवर किया है कहाँ से? वेस्टर्न घाट से। वेस्टर्न घाट जो कि एक बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट भी है, और एग्जैक्ट जगह की बात करें केरल के वायनाड में कुरीचियारमाला, यहाँ पर देखो केरल के वायनाड डिस्ट्रिक्ट में जो ये कुरीचियारमाला रेंज है, वेस्टर्न घाट के अंदर आती है ये रेंज, एग्जैक्टली यहीं से इस मेंढक को डिस्कवर किया गया है। साइंटिफिक नाम क्या रखा गया है इस मेंढक का? साइंटिफिक नाम के बारे में यू पी एस सी वैसे क्वेश्चन पूछती नहीं है, देख लीजिए फिर भी काफ़ी आसान है साइंटिफिक नेम एस्ट्रोबेट्राकस। एस्ट्रो नाम क्यों? क्योंकि स्टार की शेप बनी हुई है मेंढक के ऊपर, और कुरिचियाना क्यों? क्योंकि जहां पे एग्जैक्टली ये मेंढक मिला है वहां पे लोकल जो आदिवासी रहते हैं उनका नाम है कुरिचियाना, तो साइंटिफिक नेम में उनको भी सम्मान देने की कोशिश की गई है। पूरा नाम है एस्ट्रोबेट्राकस कुरिचियाना, और इस मेंढक को रखा गया है एस्ट्रोबेट्राकिने सब फैमिली में। एक्चुअल में हुआ क्या था, छह से सात करोड़ वर्ष पहले अलग करैक्टरिस्टिक्स होने की वजह से बायोलॉजिकल डेवलपमेंट में ये फ्रॉग अपने पूर्वजों की लीनियत से अलग हो गया था, इसीलिए अब इसे सब फैमिली में रखा गया है एस्ट्रोबेट्राकिने। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया स्टारी ड्वार्फ फ्रॉग के बारे में। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल सुंदरबंस से संबंधित है। क्या कंटेस्ट है? रामसर कन्वेंशन के अंतर्गत सुंदरबन को वेटलैंड ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस का स्टेटस दिया गया है। फिर से बोलता हूं, इंपॉर्टेंट है। रामसर कन्वेंशन के अंतर्गत इंडिया के सुंदरबंस को वेटलैंड ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस का स्टेटस दिया गया है। नो क्राइटेरियाज होते हैं वेटलैंड ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस का स्टेटस पाने के लिए। नौ में से चार क्राइटेरियाज को सुंदरबंस ने फुलफिल किया है और इनको वेटलैंड ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस का टैग मिल गया है। कौन से चार क्राइटेरियाज को फुलफिल किया गया था सुंदरबंस के द्वारा? Presence of rare species and threatened ecological communities, biological diversity, significant and representative fish, सबसे लास्ट में fish spawning ground and migration path. तो इन चार क्राइटेरियाज को फुलफिल किया गया था सुंदरबंस के द्वारा। पिछले साल हमने न्यूज़ डिस्कस की थी, काफ़ी सारी बड़ी न्यूज़ आई थी सुंदरबंस के ऊपर कि जल्द ही वेटलैंड ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस का टैग मिल सकता है रामसर कन्वेंशन के अंतर्गत। तो वो हमने न्यूज़ जो पिछले साल डिस्कस की थी डिटेल से, उसको भी आप एक बार रिवाइज कर लीजिए। पहले हम रामसर कन्वेंशन के बारे में कुछ बेसिक्स डिस्कस कर लेते हैं। रामसर कन्वेंशन एक इंटरनेशनल ट्रीटी है। मकसद इस कन्वेंशन का ये है वेटलैंड्स को कंजर्व करना और वेटलैंड्स को सस्टेनेबल रूप से यूटिलाइज करना। ये कन्वेंशन एक फ्रेमवर्क प्रोवाइड करती है, क्या नेशनल एक्शन लिया जा सकता है और क्या इंटरनेशनल एक्शन लिया जा सकता है वेटलैंड्स को कंजर्व करने के लिए। इस कन्वेंशन को साइन किया गया था उन्नीस सौ इकहत्तर में ईरान में। ईरान में एक जगह है रामसर, वहां पे इस कन्वेंशन को साइन किया गया था, इसीलिए इस कन्वेंशन का नाम है रामसर कन्वेंशन। इंडिया सिग्नेटरी है इस कन्वेंशन का। इसके अलावा एक सौ उनहत्तर देश सिग्नेटरी हैं रामसर कन्वेंशन के। टोटल अभी तक रामसर रामसर कन्वेंशन के अंतर्गत दो हज़ार दो सौ इकतालीस two thousand two hundred forty one sites को रिकॉग्नाइज किया गया है। अकेले इंडिया से छब्बीस साइट्स को रिकॉग्नाइज किया गया है प्रोटेक्शन के लिए रामसर कन्वेंशन के अंतर्गत। रामसर की ये छब्बीस साइट्स इंपॉर्टेंट है प्री के लिए, इनके बारे में आप जरूर पढ़ के जाइएगा। आप एक काम कर सकते हो, पिछले साल only I A S पे एक वीडियो डाली गई थी रामसर साइट से संबंधित, तो वो आप वीडियो भी देख सकते हो, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी या फिर आप सर्च भी मार सकते हो यूट्यूब में। इसके अलावा देखो रामसर कन्वेंशन में एक मॉन्ट्रियक्स रिकॉर्ड भी है, ये भी इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में यू पी एस सी ने क्वेश्चन पूछा था दो हज़ार चौदह में। मॉन्ट्रियक्स रिकॉर्ड एक रजिस्टर है, एक लिस्ट है उन वेटलैंड्स की जो इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस के हैं और जिनका इकोलॉजिकल करेक्टर पिछले कुछ समय में या तो चेंज हो चुका है या फिर फ्यूचर में चेंज होने वाला है। किसके कारण? टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट्स के कारण, प्रदूषण के कारण या फिर ह्यूमन रिलेटेड एक्टिविटीज के कारण। तो उन वेटलैंड साइट्स को आइडेंटिफाई किया जाता है रामसर कन्वेंशन के अंदर और लिस्ट मेंटेन की जाती है मॉन्ट्रियक्स रिकॉर्ड में। मॉन्ट्रियक्स रिकॉर्ड को इस्टेब्लिश किया गया था उन्नीस सौ नब्बे में कॉन्फ्रेंस ऑफ कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज की रिकमेंडेशंस के बाद। और देखो ये जो कॉन्फ्रेंस ऑफ कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज हैं वही डिसाइड करती हैं कि कौन सी साइट को मॉन्ट्रियक्स रिकॉर्ड में ऐड करना है और कौन सी साइट को मॉन्ट्रियक्स रिकॉर्ड में से रिमूव करना है। अब एक क्वेश्चन आप जरूर अटेम्प्ट कीजिएगा, दो हज़ार चौदह में ये क्वेश्चन यू पी एस सी ने पूछा था। इस डिस्कशन पर आधारित आप इस क्वेश्चन को जरूर अटेम्प्ट कीजिएगा, आसानी से आप इस क्वेश्चन का आंसर दे दोगे। अब हम डिस्कस करते हैं सुंदरबंस के बाद, जो इस पूरे आर्टिकल का कंटेक्स्ट है। सुंदरबन को जल्द ही रामसर साइट का दर्जा मिल सकता है। हमारे देश का जो टोटल मैनग्रोव फॉरेस्ट कवर है उस कवर का तैंतालीस परसेंट अकेले सुंदरबंस में आता है, फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया दो हज़ार सत्रह की रिपोर्ट के अनुसार। इसके अलावा देखो सुंदरबंस को वर्ल्ड हेरिटेज साइट के तौर पे आइडेंटिफाई किया था उन्नीस सौ सतासी में।
Sundarbans world network of biosphere reserve list के में भी आता है। ये जो लिस्ट मेंटेन की जाती है वो UNESCO man and the biosphere programme के आधार पर की जाती है। सुंदरबंस में सौ रॉयल बंगाल टाइगर्स हैं, लेकिन पिछले कुछ सालों में सुंदरबंस का जो एरिया है वो डिग्रेड हो रहा है काफ़ी सारे फैक्टर्स के कारण, जैसे क्लाइमेट चेंज, समुद्र का जो स्तर है बंगाल की खाड़ी में वो बढ़ रहा है, वाइड स्प्रेड कंस्ट्रक्शन देखने को मिल रही है, मैंग्रोव फॉरेस्ट को क्लियर किया जा रहा है कंस्ट्रक्शन और दूसरी फिशरीज रिलेटेड एक्टिविटीज के कारण। तो इस प्रकार से इन रीजंस के कारण, इन फैक्टर्स के कारण सुंदरबंस का डिग्रेडेशन देखने को मिल रहा है पिछले कुछ सालों में। इस वजह से जल्द ही सुंदरबंस को रामसर साइट का दर्जा मिल सकता है। टोटल एरिया सुंदरबन का है चार हजार दो सौ साठ स्क्वायर किलोमीटर और इस टोटल एरिया में से एक सौ पच्चीस स्क्वायर किलोमीटर वेटलैंड का एरिया है। Important article global environment outlook report से संबंधित है। ये रिपोर्ट रिलीज की जाती है यू एन ई पी के द्वारा, मतलब यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम के द्वारा। कंटेस्ट ये है, हाल ही में सिक्स्थ एडिशन इस रिपोर्ट का रिलीज किया गया। पांच एडिशंस ऑलरेडी रिलीज हो चुके थे। सबसे पहला edition global environment outlook report का रिलीज हुआ था नाइनटीन नाइंटी सेवन में, लास्ट एडिशन लॉन्च हुआ था दो हज़ार बारह में और अब सिक्स्थ एडिशन इस रिपोर्ट का रिलीज हुआ है। यूनाइटेड नेशंस की ये देखो मोस्ट कॉम्प्रिहेंसिव रिपोर्ट है ग्लोबल एनवायरनमेंट की कंडीशन के बारे में, स्टेटस के बारे में, और इस रिपोर्ट को United Nations environment flagship environmental assessment भी कहा जाता है। फ्लैगशिप इस रिपोर्ट को इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये रिपोर्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जिस मकसद के साथ नाइनटीन सेवेंटी टू में यू एन ई पी का निर्माण किया गया था। यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में एक रेजोल्यूशन पास करके उन सारे ऑब्जेक्टिव्स को फुलफिल करती है ये रिपोर्ट। इसी वजह से इस रिपोर्ट को फ्लैगशिप रिपोर्ट भी कहा जाता है। सिक्स्थ एडिशन जो हाल ही में रिलीज हुआ, इसमें कहा गया है कि पच्चीस परसेंट जो प्रीमेच्योर डेथ होती हैं वर्ल्ड में, वो देखो मैन मेड पोल्यूशन और इन्वायरमेंटल डैमेज की वजह से होती है, डेडली एमिशंस की वजह से और केमिकल्स ड्रिंकिंग वाटर को जो पोल्यूट करते हैं, इन सब चीज़ों की वजह से लोगों का लाइवलीहुड प्रभावित हो रहा है, महामारी फैलती है, इससे पूरे वर्ल्ड की इकोनॉमी को नुकसान होता है, ग्लोबल इकोनॉमी को नुकसान पहुंचता है और इन्वायरमेंटल डैमेज की वजह से गरीब और अमीर के बीच की जो खाई है वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। गरीब के खाने के पास खा, गरीब के पास खाने के लिए पैसे नहीं हैं, दूसरी तरफ अमीर जो है वो ओवर कंजम्पशन की तरफ बढ़ रहा है। तो इससे हंगर, पॉवर्टी, डिजीज़, ये सब चीज़ें भी बढ़ रही हैं। ये कुछ मुख्य पॉइंट्स हमने डिस्कस किए ग्लोबल इन्वायरमेंटल आउटलुक रिपोर्ट के सिक्स्थ एडिशन में। अगर यू पी एस सी पूछे ये रिपोर्ट किसके द्वारा रिलीज की जाती है, यू एन ई पी के द्वारा। चलते हैं आगे। Next article ग्रेट इंडियन हॉर्नबिल के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? एक स्टडी कंडक्ट की गई थी जिससे ये पता लगता है great Indian hornbill modified habitat के हिसाब से अपने आप को अडॉप्ट कर सकती हैं। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में ग्रेट इंडियन हॉर्नबिल का स्टेटस है नियर थ्रेटेंड, आप देख सकते हो नीचे। और ये स्टेट एनिमल है केरल का और अरुणाचल प्रदेश का। लोकल नाम्स की हम बात करें, नेपाल में नाम है होमरई और इसके अलावा बनराव, वेजम्बाल। काफ़ी लंबे समय तक जीवित रहती है ग्रेट इंडियन हॉर्नबिल। कैप्टिविटी में पचास साल तक जीवित ग्रेट इंडियन हॉर्नबिल रह सकती है। कहाँ पर मिलती है? इंडियन सब कॉन्टिनेंट और साउथ ईस्ट एशिया में। वैसे देखो प्रीडोमिनेटली फ्रूट को खाया जाता है ग्रेट इंडियन हॉर्नबिल के द्वारा, लेकिन ग्रेट इंडियन हॉर्नबिल को अपॉर्चुनिस्ट भी कहा जाता है क्योंकि स्मॉल मैमल्स, रेप्टाइल्स, बर्ड्स इनका शिकार भी ग्रेट इंडियन हॉर्नबिल के द्वारा किया जाता है। साइट्स जो कि एक कन्वेंशन है इंडेंजर्ड एनिमल्स के इलीगल इंटरनेशनल ट्रेड को रोकती है, इस कन्वेंशन के अपेंडिक्स वन में आती है ग्रेट इंडियन हॉर्नबिल। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल बायोमार्कर के बारे में है। कंटेक्स्ट की बात बाद में करेंगे, पहले सिंपल मतलब समझते हैं बायोमार्कर का। बायोमार्कर देखो नेचुरली मिलने वाला कोई भी जीन, मॉलिक्यूल जो हमें बताता है किसी पैथोलॉजिकल कंडीशन के बारे में, फॉर एग्जांपल पोल्यूशन के बारे में, किसी डिजीज के बारे में, वो क्या हुआ? वो हुआ बायोमार्कर। जैसे एग्जाम्पल देखते हैं, अब कंटेक्स्ट की तरफ आते हैं। देखो अर्बन एरियाज में जो शहद है वो बायोमार्कर का काम कर कर सकता है बताने के लिए कि आसपास के एरिया में पोल्यूशन कितना है। अगर अर्बन एरिया है, मान लीजिए ये अर्बन एरिया है, यहाँ पे इस स्पेसिफिक लोकेशन पे किसी पेड़ पे शहद है, शहद में अगर लेड की मात्रा को हम जांचें तो हमें पता लग जाएगा कि उस स्पेसिफिक लोकेशन के आसपास पोल्यूशन कितना है। तो शहद क्या बता रहा है? शहद पोल्यूशन की कंडीशन के बारे में बता रहा है। तो शहद क्या हुआ यहां पे? शहद हुआ बायोमार्कर। हमने क्या डेफिनेशन डिस्कस की थी बायोमार्कर की? कोई भी जीन, मॉलिक्यूल या फिर ऑर्गेनिज्म जो हमें किसी पैथोलॉजिकल कंडीशन या फिर डिजीज के बारे में बताता है। तो यहां पे शहद क्या किसके बारे में बता रहा है? पोल्यूशन के बारे में। शहद क्या हुआ? बायोमार्कर। एक और एग्जांपल आप देख लीजिए, वाटर हयासिंथ, इसके बारे में आपने सुना होगा, फ्री फ्लोटिंग प्लांट है, कॉमनली ये ट्रॉपिकल कंट्रीज में मिलता है और अपनी न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करने की एबिलिटी के लिए जाना जाता है पानी से। ये भी एक बायोमार्कर का काम करता है। तो हमने बायोमार्कर के बारे में आर्टिकल डिस्कस किया, चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल देखो, climate vulnerability index for India के बारे में है।
Department of science and technology से हमारे जो इंडियन साइंटिस्ट हैं उन्होंने ये climate vulnerability index for India जारी किया है। इसके बारे में हमने पहले भी डिस्कस किया था, लेकिन फिर से आर्टिकल पब्लिश हुआ है तो रिवाइज कर रहे हैं काइंड ऑफ। देखो, हिमालयन रीजन में जो बारह हमारे राज्य आते हैं, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, जम्मू एंड कश्मीर और वेस्ट बंगाल के हिली डिस्ट्रिक्ट्स। हिमालयन रीजन के इन बारह राज्यों के लिए क्लाइमेट वल्नरेबिलिटी इंडेक्स जारी किया है department of science and technology के इंडियन साइंटिस्ट ने। और इस इंडेक्स को तैयार करते वक्त जो आई आई टीज़ और आई I S C हैं उनके साइंटिस्ट ने भी हिस्सा लिया। काफ़ी सारे फैक्टर्स को ध्यान में रखा इस इंडेक्स को तैयार करते वक्त, जैसे किसी स्टेट में सोशो इकोनॉमिक फैक्टर्स कैसे हैं, डेमोग्राफिक एंड हेल्थ स्टेटस कैसे हैं, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन की सेंसिटिविटी कैसे है, फॉरेस्ट डिपेंडेंट लाइवलीहुड कैसा है, और इसके बाद access to information services and infrastructure. इन सभी फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए हिमालयन रीजन में आने वाले बारह राज्यों के लिए ये इंडेक्स पब्लिश किया गया। अगर किसी का स्कोर जीरो है, इसका मतलब वो राज्य लीस्ट वल्नरेबल है, और अगर किसी का स्कोर वन है तो इसका मतलब वो राज्य सबसे ज़्यादा वल्नरेबल है। असम का जो स्कोर है वो जीरो पॉइंट सेवन टू है और वल्नरेबिलिटी इंडेक्स में सबसे ज़्यादा स्कोर असम का ही है, यानी सबसे ज़्यादा जो वल्नरेबल राज्य है वो असम है। उसके बाद नंबर आता है मिजोरम का, और सबसे कम जो वल्नरेबल राज्य है वो सिक्किम है। सिक्किम का स्कोर है जीरो पॉइंट फोर टू। और इन राज्यों के अंदर जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं उन डिस्ट्रिक्ट्स का भी देखो अलग अलग स्कोर है। जैसे असम के अंदर जितने भी जिले हैं सभी जिलों का सेम स्कोर नहीं है। क्लाइमेट वल्नरेबिलिटी इंडेक्स में अलग अलग जिलों का अलग अलग स्कोर है, क्योंकि हर एक जो जिला है उसकी ज्योग्राफिक सिचुएशन अलग है, क्लाइमेट, सोशो इकोनॉमिक और जो डेमोग्राफिक कंडीशंस हैं वो अलग हैं। इस वजह से स्टेट के अंदर जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनका भी अलग स्कोर है इस क्लाइमेट वल्नरेबिलिटी इंडेक्स में। तो क्वेश्चन इस प्रकार से बन जाता है, यू पी एस सी पूछ सकती है ये इंडेक्स किसके द्वारा पब्लिश किया गया है, क्या ये कोस्टल स्टेट्स के लिए है? नहीं भैया, ये कोस्टल स्टेट्स के लिए नहीं है, ये हिमालयन रीजन में आने वाले राज्यों के लिए है। और उल्टा करके यू पी एस सी पूछ सकती है, क्या किसी का स्कोर अगर जीरो है इसका मतलब क्या वो राज्य मोस्ट वल्नरेबल है? नहीं, उल्टा है। चलते हैं आगे। आर्टिकल ओटर के सेंसस के बारे में है। ओटर का मतलब होता है ऊद बिलाव। क्या कंटेस्ट है? कंटेस्ट देखो ये है, उत्तर प्रदेश की सरकार ने ये निर्णय लिया है कि वो पहली बार ओटर के सेंसस को कंडक्ट करेंगे, यानी ओटर की गिनती की जाएगी और शुरुआत की जाएगी पीलीभीत टाइगर रिजर्व से। सबसे पहले पीलीभीत टाइगर रिजर्व में ओटर का सेंसस कंडक्ट किया जाएगा और ये एक्सरसाइज कंप्लीट हो जाएगी मार्च दो हज़ार उन्नीस के अंत तक। हम बात करें पीलीभीत टाइगर रिजर्व की, ये टाइगर रिजर्व देखो हिमालयाज के फुट हिल्स में है, हिमालयाज के तलहटी में है, नेपाल के साउथ में है।
यू पी के पीलीभीत, लखीमपुरी खेरी और बहरीच डिस्ट्रिक्ट्स का ऑलमोस्ट आठ सौ स्क्वायर किलोमीटर्स के आसपास एरिया आता है पीलीभीत टाइगर रिजर्व में। और पीलीभीत टाइगर रिजर्व को दो रिवर्स भी इंसर्कल करती हैं, शारदा और घाघरा। तो इस वजह से काफ़ी वाटर बॉडीज भी हैं पीलीभीत टाइगर रिजर्व में। यहाँ पर टाइगर्स, लियोपार्ड्स, एलिफेंट्स और different species of deer, monkeys और रेप्टाइल्स जैसे कि स्नेक्स, मगर, क्रोकोडाइल्स और घड़ियाल, ये सब देखने को मिलती हैं। उत्तर प्रदेश में दूसरे टाइगर रिजर्व्स की अगर हम बात करें, दुधवा टाइगर रिजर्व में उत्तर प्रदेश में है। पीलीभीत टाइगर रिजर्व के बारे में अभी हमने डिस्कस किया, उत्तर प्रदेश में है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश में अमनगढ़ टाइगर रिजर्व भी है जो कि बफर जोन बनाता है कॉर्बेट टाइगर रिजर्व का। हम बात करें ओटर्स के बारे में, ओटर्स देखो फॉरेस्ट इकोसिस्टम में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। अगर ओटर्स की संख्या अच्छी खासी है जंगल में, इसका मतलब इकोसिस्टम काफ़ी हेल्दी है। ओटर्स के द्वारा मछलियों को खाया जाता है, इसी वजह से जो ओटर्स हैं वो वाटर बॉडीज के आसपास रहते हैं। इंडिया में देखो ओटर्स की तीन स्पीसीज मिलती हैं, Eurasian otter, smooth coated otter और क्लालेस ओटर। यूरेशियन ओटर जो है वो साइट्स साइट्स कन्वेंशन के बारे में आपको पता है, इंटरनेशनल कन्वेंशन है इंडेंजर्ड स्पीसीज के इलीगल ट्रेड को रोकने के लिए। तो साइट्स के अपेंडिक्स वन में और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल सेकंड में आती है। Eurasian otter, smooth coated otter की बात करें, साइट्स के अपेंडिक्स सेकंड में और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल सेकंड में। क्लालेस ओटर की बात करें, साइट्स अपेंडिक्स के अपेंडिक्स सेकंड में और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल वन में। क्या ये सब याद रखने की आवश्यकता है? देखो दो हज़ार चौदह में यू पी एस सी ने क्वेश्चन पूछा था, तो उसके बाद से ही जब भी कोई स्पीसीज न्यूज़ में होती है तो हम एक बार नज़र डाल लेते हैं कि साइट्स कन्वेंशन के कौन से अपेंडिक्स में आती है स्पीसीज जिसके बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं, और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के कौन से शेड्यूल में आती है। तो एक बार नज़र आप डाल सकते हो, लेकिन बिल्कुल इन्हीं को लेके अगर आप टेंशन ले रहे हो, दिन रात यही याद कर रहे हो कि यूरेशियन ओटर साइट्स की कौन से अपेंडिक्स में है, तो थोड़ा कॉस्ट इफेक्टिव नहीं होगा। मतलब कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस कीजिए, आप कौन सी चीज़ को अगर आप तवज्जो देते हो, जितना टाइम आप इन्वेस्ट कर रहे हो उस टाइम के हिसाब से क्या क्वेश्चन यू पी एस सी के द्वारा पूछे जाते हैं या फिर नहीं पूछे जाते हैं। ऐसा ना हो कि चार पांच सालों में एक क्वेश्चन यू पी एस सी ने पूछा हो और आप उसी चीज़ पे बार बार टाइम इन्वेस्ट कर रहे हो, तो ये एक वाइज डिसीजन नहीं होगा। लास्ट में इन तीनों ओटर्स का आई you C N की रेड लिस्ट में स्टेटस भी देख लेते हैं। यूरेशियन ओटर जो है वो आई you C N की रेड लिस्ट में आता है नॉन थ्रेटेंड कैटेगरी में।
स्मूथ कोटेड ओटर आता है वल्नरेबल कैटेगरी में और एशियन स्मॉल क्लाड ओटर आता है वल्नरेबल कैटेगरी में। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल ग्रे हाइपोकोलियस के बारे में है। ये देखो एक छोटा सा माइग्रेटरी बर्ड है जो सामान्यतः अपना घर बनाता है वेस्ट एशिया में या फिर नॉर्थ अफ्रीका में। कच्छ के इलाके में अक्सर देखा जाता है ये माइग्रेटरी बर्ड ग्रे हाइपोकोलियस। लेकिन अभी फिलहाल कंटेक्स्ट ये है कि वेस्टर्न राजस्थान में पहली बार देखा गया है ग्रे हाइपोकोलियस को। चार मार्च दो हज़ार उन्नीस के आसपास इस पक्षी को देखा गया था वेस्टर्न राजस्थान में। आई you C N की रेड लिस्ट में ये जो पक्षी है वो लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में आता है क्योंकि संख्या इस पक्षी की अच्छी खासी है। और ये कहाँ मिलता है? ये ड्राई सेमी डेजर्ट रीजन में मिलता है, नॉर्दर्न अफ्रीका के अरेबिया में, अफगानिस्तान में, पाकिस्तान में और वेस्टर्न इंडिया में। ये झुंड में चलता है ये पक्षी, मतलब काफ़ी सारे पक्षी ग्रुप में चलते हैं। फ्रूट्स खाकर जिंदा रहता है ये पक्षी और सर्दियों के मौसम में नॉर्थ से साउथ में माइग्रेट कर जाता है। तो हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया ग्रे हाइपोकोलियस के बारे में। चलते हैं आगे। Next article United Nations Environment Assembly के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? देखो यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट असेंबली में इंडिया ने दो रेजोल्यूशंस इंट्रोड्यूस किए थे, एक तो सिंगल यूज प्लास्टिक्स से संबंधित और दूसरा सस्टेनेबल नाइट्रोजन मैनेजमेंट। चौथा चौथा सेशन ऑर्गेनाइज हुआ था यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट असेंबली का और तब इंडिया ने ये दो रेजोल्यूशंस इंट्रोड्यूस किए थे। दोनों रेजोल्यूशंस को अडोप्ट कर लिया गया। दो हज़ार तीस तक फाइनल डिक्लेरेशन आ सकता है सिंगल यूज प्लास्टिक्स को बैन करने से संबंधित। हम बात करें यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट असेंबली की, ये देखो यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम यानी यू एन ई पी, इसके बारे में काफी बार आपने सुना होगा। यू एन ई पी की गवर्निंग बॉडी है यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट असेंबली और एनवायरनमेंट से संबंधित डिसीजन ले, लेने के लिए वर्ल्ड की हाईएस्ट लेवल की ये डिसीजन मेकिंग बॉडी है। फिर से बोलता हूं, एनवायरनमेंट से संबंधित डिसीजंस लेने के लिए वर्ल्ड की ये हाईएस्ट लेवल की डिसीजन मेकिंग बॉडी है United Nations Environment Assembly. Governing body है यू एन ई पी की। इसे स्टैब्लिश किया गया था दो हज़ार बारह में। यूनाइटेड नेशंस के जो मेंबर कंट्रीज हैं वो सारे के सारे मेंबर हैं यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट असेंबली के। तो ऑलमोस्ट एक सौ तिरानवे के आसपास मेंबर्स हैं यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट असेंबली के। हर दो साल में एक बार यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट असेंबली के जो मेंबर कंट्रीज हैं उनके एनवायरनमेंट मिनिस्टर्स जुटते हैं, एक सेशन ऑर्गेनाइज होता है। और अभी हाल ही में चौथा सेशन ऑर्गेनाइज हुआ था यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट असेंबली का। कहाँ पर? नैरोबी में ग्यारह मार्च से लेकर पंद्रह मार्च के बीच। हर दो साल में ये सेशन ऑर्गेनाइज होता है और नैरोबी में ग्यारह मार्च से पंद्रह मार्च के बीच जो सेशन था वो चौथा सेशन था। थीम थी innovative solutions for environment challenges and sustainable production and consumption. तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट असेंबली के बारे में। चलते हैं आगे। Next article Bannerghatta national park के बारे में है। कहाँ पर है ये नेशनल पार्क?
ये नेशनल पार्क देखो कर्नाटक में बेंगलोर के नज़दीक अनेकल रेंज की हिल्स में है। देखो बी आर हिल्स यानी बिलीगिरी रंगा हिल्स और सत्यमंगलम फॉरेस्ट को आपस में जोड़ने वाला जो एलिफेंट कॉरिडोर है, ये बनरघट्टा नेशनल पार्क उसी एलिफेंट कॉरिडोर का पार्ट है। और इस पार्क को नेशनल पार्क डिक्लेयर किया गया था कब? नाइनटीन सेवेंटी फोर में। दो हज़ार दो में इस पार्क के कुछ एरिया को बायोलॉजिकल रिजर्व डिक्लेयर कर दिया गया था। मान लीजिए ये बनरघट्टा नेशनल पार्क है तो कुछ एरिया को दो हज़ार दो में कुछ एरिया को बायोलॉजिकल रिजर्व डिक्लेयर कर दिया गया था। और ये हमारे देश में एकमात्र बायोलॉजिकल पार्क है जहां पर एलिफेंट सेंचुरी की फेंसिंग हुई है। और दो हज़ार छह में यहाँ पर फर्स्ट बटरफ्लाई एंक्लोजर का निर्माण भी किया गया था। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया बनरघट्टा नेशनल पार्क के बारे में, पैरट फिश के बारे में। कंटेस्ट बाद में डिस्कस करेंगे, थोड़ी सी जानकारी पहले डिस्कस कर लीजिए पैरट फिश के बारे में। देखो कोरल इकोसिस्टम का एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है पैरट फिश, मतलब जहां पे कोरल रीफ्स मिलते हैं वहां पर पैरट फिश पाई जाती है। लेकिन हमें फिलहाल लिमिटेड नॉलेज हासिल है पैरट फिश के बारे में कि कहां कहां पर पैरट फिश पाई जाती है और संख्या कम हो रही है पैरट फिश की, उसके रीजंस क्या हैं, पैरट फिश के संख्या के कम होने के रीजंस क्या हैं। आई you C N की रेड लिस्ट के हिसाब से पैरट फिश जो है वो वल्नरेबल कैटेगरी में आती है। तो ये हमने कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन डिस्कस की पैरट फिश के बारे में। कंटेस्ट अभी ये है, एक स्टडी सामने आई है। अगर हम ये इंश्योर करना चाहते हैं कि अंडमान और निकोबार आइलैंड्स में जो मेरीन प्रोटेक्टेड एरियाज हैं वहां पर पैरट फिश की संख्या कम ना हो, तो हमें इस बात पर बल देना होगा, जोर देना होगा कि कोरल इकोसिस्टम जो है वो प्रभावित ना हो अंडमान और निकोबार आइलैंड्स के मेरीन प्रोटेक्टेड एरियाज में। तो हमें इनडायरेक्टली कोरल इकोसिस्टम को प्रोटेक्ट करना होगा अगर हम पैरट फिश को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं। देखो यू पी एस सी क्वेश्चन इस प्रकार से पूछ सकती है, क्या पैरट फिश ट्रॉपिकल या फिर सब ट्रॉपिकल शैलो वाटर में मिलती है? जी हाँ। अब आपको लगा होगा कैसे। देखो कोरल इकोसिस्टम में पैरट फिश मिलती है और कोरल रीफ्स आपको पता है कहाँ मिलते हैं, ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल शैलो वाटर में। तो इनडायरेक्टली आप कह सकते हो कि पैरट फिश भी ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल शैलो वाटर में मिलती है। चलते हैं आगे। Next article refuse to ride campaign के बारे में है। देखो आपने भी देखा होगा काफ़ी बार मूवीज़ में या फिर डॉक्यूमेंट्रीज में दिखाया जाता है कि जो फॉरेनर्स हैं वो हाथी की सवारी कर रहे हैं, लेकिन होता क्या है, हाथियों को इस प्रोसेस के लिए ट्रेन करने के लिए बहुत ज़्यादा हरास किया जाता है, बहुत ज़्यादा मारा पीटा जाता है, तो एनिमल राइट्स का हनन होता है। एक एन जी ओ है वाइल्ड लाइफ एस ओ एस, इन्होंने एक कैंपेन चलाया है रिफ्यूज टू राइड का।
कि जो फॉरेनर्स हैं वो एलिफेंट्स की सवारी ना करें। अगर वो ऐसा नहीं करेंगे तो एलिफेंट्स को सवारी के लिए ट्रेन नहीं किया जाएगा, उन्हें मारा मारा पीटा नहीं जाएगा, उनके राइट्स का हनन नहीं होगा। और गतिमान एक्सप्रेस जो है वो सहयोग देगा वाइल्ड लाइफ एस ओ एस का इस कैंपेन में, रिफ्यूज टू राइड के कैंपेन में। हम बात करें वाइल्ड लाइफ एस ओ एस की, ये देखो एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, इस्टाब्लिश किया गया था इसको नाइनटीन नाइंटी फाइव में। प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है? Primary objective wild life S O S का है हमारे देश में वाइल्ड लाइफ जो खतरे में है उसको रेस्क्यू करना, रिहेबिलिटेट करना। ये ऑर्गेनाइजेशन काफ़ी ज़्यादा फेमस हुई थी जब इस ऑर्गेनाइजेशन ने एक अच्छा काम किया था। इंडिया की स्ट्रीट्स में से डांसिंग बियर यानी भालुओं को नचवाया जाता था भारत की गलियों में, उनको मारपीट के ट्रेन किया जाता था ताकि जो भीड़ है वो देखकर खुश हो और वो पैसा दे उन लोगों को जो भालुओं को नचवा रहे हैं। तो इस प्रकार की एक्टिविटीज़ को बंद करवाया गया था वाइल्ड लाइफ एस ओ एस के द्वारा, तब ये ऑर्गेनाइजेशन काफ़ी ज़्यादा फेमस हुई थी। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया रिफ्यूज टू राइड कैंपेन के बारे में। Next article the global energy and C O two status report के बारे में है। पहली इंपॉर्टेंट बात तो देखो यही है, कौन ये रिपोर्ट रिलीज करता है। इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के द्वारा ये रिपोर्ट रिलीज की जाती है और इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के द्वारा second global energy and C O two status report जारी की गई है। ये रिपोर्ट जो है वो बताती है हमें फ्यूल्स के संदर्भ में, रिन्यूएबल सोर्सेज, एनर्जी एफिशिएंसी और कार्बन एमिशंस के संदर्भ में क्या ग्लोबल डेवलपमेंट्स हुई हैं दो हज़ार अठारह में। इस रिपोर्ट के अनुसार वर्ल्ड में सी ओ टू के दो देश जो सबसे बड़े एमिटर्स रहे दो हज़ार अठारह में वो है यू एस ए और चाइना। यू एस ए ने सबसे ज़्यादा दो हज़ार अठारह में पूरे वर्ल्ड का चौदह percent C O two emit किया। इंडिया का एमिशन रहा दो हज़ार अठारह में दो हज़ार दो सौ निन्यानवे मिलियन टन्स, जो कि पिछले साल से चार पॉइंट आठ परसेंट ज़्यादा है। इंडिया का अगर पर कैपिटा एमिशन हम देखें तो ग्लोबल जो पर कैपिटा एवरेज एमिशन है, इंडिया का पर कैपिटा एमिशन उससे चालीस परसेंट कम है। इंडिया ने पूरे वर्ल्ड में सात परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड को एमिट किया। मतलब अगर पूरे वर्ल्ड में सौ unit C O two emit होता है तो सौ में से सात यूनिट इंडिया ने कंट्रीब्यूट किया। इंडिया का जो एमिशन है वो पिछले साल के अपेक्षाकृत ज़्यादा बड़ा है as compare to U S A और चाइना, क्योंकि हमारे देश में जो कोल कंजम्पशन है वो ज़्यादा बड़ा है। हम बात करें इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी की, ये देखो एक ऑटोनोमस इंटरगवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, सेक्रेटरीट कहाँ पे है? पेरिस में। इसको इस्टेब्लिश किया गया था नाइनटीन सेवेंटी फोर में। नाइनटीन सेवेंटी थ्री में जो ऑयल क्राइसिस आए थे उसके बाद इस ऑर्गेनाइजेशन को इस्टेब्लिश किया गया था। तीन ई पर फोकस करती है ये organisation, energy security, economic development और इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन। मेंबर कंट्रीज की संख्या है थर्टीन और आठ एसोसिएट कंट्रीज भी हैं इंक्लूडिंग इंडिया और चाइना। क्राइटेरिया क्या है मेंबरशिप का? पहला क्राइटेरिया तो देखो ये है, कोई भी देश जो मेंबर बनना चाहता है इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी का, वो मेंबर होना चाहिए ओ ई सी डी का। इसके अलावा उस देश ने पिछले साल जितना ऑयल इंपोर्ट किया था उस इंपोर्ट का कम से कम इतना रिजर्व के तौर पे स्टोर होना चाहिए ताकि नब्बे दिनों का काम चल सके बिना इंपोर्ट किए। तो ये दो शर्त हैं जिनके बेस पे कोई भी देश मेंबर बन सकता है इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी का। इंडिया फुल टाइम मेंबर नहीं बन सकता क्योंकि इंडिया ओ ई सी डी का मेंबर नहीं है। क्वेश्चन आप एक बताइए, वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक रिपोर्ट किसके द्वारा पब्लिश की जाती है? आंसर होगा इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी, सी। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल ग्रीन क्रैकर्स के बारे में है, यानी ग्रीन पटाखे। देखो सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट के बाद Council of Scientific and Industrial Research यानी सी एस I R और National Environmental Engineering Research Institute ने मिलकर ग्रीन क्रैकर्स के केमिकल कंपोजिशन के फॉर्मूले को तैयार कर लिया है। बेरियम नाइट्रेट और पोटेशियम नाइट्रेट को यूज किया जाएगा ग्रीन क्रैकर्स के प्रपोज्ड फॉर्मूला में, जिससे पर्टिकुलेट मैटर टू पॉइंट फाइव का जो एमिशन है वो तीस परसेंट तक कम हो जाएगा। एक बार Petroleum and Explosive Safety Organisation यानी पैसों से अप्रूवल मिल जाता है तो प्रपोज्ड फॉर्मूले के साथ ग्रीन क्रैकर्स का उत्पादन स्टार्ट हो सकेगा बड़े स्केल पर। थोड़ा सा हम जान लेते हैं पैसों के बारे में भी, यानी Petroleum and Explosive Safety Organisation के बारे में। देखो एक्सप्लोसिव्स, पेट्रोलियम्स, कंप्रेस्ड गैसेस या फिर दूसरे हैजार्डस सब्सटेंसेस की मैन्युफैक्चरिंग हो, स्टोरेज हो, ट्रांसपोर्ट हो, हैंडलिंग हो, सब कुछ एडमिनिस्टर किया जाता है, कंट्रोल किया जाता है पैसों के द्वारा। इन सब चीज़ों की देखरेख के लिए पैसों जो है वो एपेक्स डिपार्टमेंट है। कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर आता है PESO? Department of Industrial Policy and Promotion, और मिनिस्ट्री का नाम है Ministry of Commerce and Industry. It is headed by Chief Controller और ऑफ एक्सप्लोसिव्स। हेडक्वार्टर कहाँ पे है? नागपुर, महाराष्ट्र में। तो ये हमने आर्टिकल डिस्कस किया ग्रीन क्रैकर्स और पैसों के बारे में। अगला आर्टिकल देखो काफी इंपॉर्टेंट है, हम्प बैक्ड मसीर के बारे में। क्या कंटेस्ट है? पहले देखो हम्प बैक्ड मसीर जो है वो आई you C N की रेड लिस्ट के हिसाब से इंडेंजर्ड कैटेगरी में आती थी, लेकिन हम्प बैक्ड मसीर की जो संख्या है पिछले कुछ समय में काफी तेजी से डिक्लाइन हुई है और अब आई you C N ने अपनी रेड लिस्ट में इसे क्रिटिकली इंडेंजर्ड कैटेगरी में डाल दिया है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। हम बात करें हम्प बैक्ड मसीर के बारे में। देखो मसीर की ये लार्जेस्ट नॉन स्पीसीज है और पूरे वर्ल्ड में सिर्फ और सिर्फ ये मिलती है कावेरी रिवर बेसिन में। कावेरी रिवर बेसिन मतलब कावेरी और कावेरी रिवर की जो ट्रिब्यूटरीज हैं वहां पर ये हम्प बैक्ड मसीर मछली मिलती है। कावेरी रिवर की ट्रिब्यूटरीज जैसे पेम्बर, काबिनी एंड भवानी, कावेरी, इन नदियों में ये मछली मिलती है। स्टेट्स की बात करें कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु। बात करते हैं रीजन्स की कि कारण क्या है इस मछली की जो संख्या है पिछले कुछ समय में काफ़ी ज़्यादा कम क्यों हुई है। रीजन्स की बात करें तो construction of dams, regulated flows, deforestation, सूखा, पॉल्यूशन, सेडिमेंट ट्रांसपोर्ट, ये रीजन्स हैं जिसकी वजह से इस मछली की संख्या पिछले काफ़ी समय में कम हुई है और अब आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इस मछली को क्रिटिकली इंडेंजर्ड कैटेगरी में डाल दिया गया है। आईयूसीएन का जिक्र आप काफ़ी बार सुनते हो, रेड लिस्ट पब्लिश की जाती है आईयूसीएन के द्वारा। थोड़ी सी इंफॉर्मेशन जान लेते हैं। पूरा नाम है International Union for Conservation of Nature and Natural Resources. ये इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो नेचर को कंजर्व करने की दिशा में काम करती है और इंश्योर करती है कि नेचुरल रिसोर्सेज का सस्टेनेबल यूज हो। कब इसे इस्टेब्लिश किया गया था? नाइनटीन फोर्टी एट में। कहां पर? फ्रांस, फाउंटेन ब्लेउ में। हेडक्वार्टर कहां पे है? ग्लैंड, स्विट्जरलैंड में। पिछले कुछ सालों में आईयूसीएन ने अपना जो कामकाज है काफी ज्यादा एक्सपेंड कर लिया है। अब देखो ये जो संस्था है वो जेंडर इक्वालिटी, पॉवर्टी एलिविएशन, इन क्षेत्रों में भी काम करती है। आप कंफ्यूज मत हो जाइएगा क्योंकि आपने आईयूसीएन का नाम जो है वो ज़्यादातर समय रेड लिस्ट के संदर्भ में ही सुना है। तो क्वेश्चन आ जाए क्या आईयूसीएन जो है वो जेंडर इक्वलिटी के लिए काम करती है, तो आप यूं मत सोचिएगा अरे नहीं ये तो नेचर के लिए काम करती है। इसने अपना जो कामकाज है वो एक्सपेंड किया है गरीबी मिटाने के लिए और जेंडर इक्वलिटी के लिए भी काम करती है ये संस्था। रेड लिस्ट पब्लिश की जाती है जिसमें विभिन्न स्पीसीज का स्टेटस बताया जाता है नो कैटेगरीज में। ये देखो एक एग्जाम में इससे संबंधित भी क्वेश्चन पूछा था कि आईयूसीएन कितनी कैटेगरीज में स्पीसीज का स्टेटस जारी करती है। Not evaluated, data deficient, least concern, near threatened, vulnerable, endangered, critically endangered, extinct, in wild और सबसे लास्ट में एक्सटिंक्ट। नौ हुई ना, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो नौ कैटेगरीज में स्टेटस पब्लिश किया जाता है आईयूसीएन के द्वारा रेड लिस्ट में। इसके अलावा देखो आईयूसीएन ऑब्जर्वर है यूनाइटेड नेशंस में और यूनाइटेड नेशंस ने आईयूसीएन को कंसल्टेटिव स्टेटस दिया हुआ है। गवर्नमेंट भी सदस्य हैं आईयूसीएन के और जो नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो भी मेंबर हैं आईयूसीएन के।
अब जल्दी से एक आप एक क्वेश्चन का आंसर दे दीजिए, काइंड ऑफ रिवीजन है। क्या आई you C N एक इंटरनेशनल एन जी ओ है? दूसरी स्टेटमेंट, क्या इसका हेडक्वार्टर जर्मनी में है? पहला स्टेटमेंट देखो सही है, दूसरी स्टेटमेंट गलत है। ग्लैंड स्विट्जरलैंड में है हेडक्वार्टर आई you C N का। आंसर होगा ए। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल धोल यानी एशियाटिक वाइल्ड डॉग के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? देखो एक स्टडी कंडक्ट की गई थी और उस स्टडी से यह पता लगता है, वैसे तो वेस्टर्न घाट में प्रोटेक्टेड एरियाज जैसे wild life sanctuaries, national parks, इनका काफ़ी एरिया एक्सपेंड हुआ है, लेकिन इससे धोल यानी एशियाटिक वाइल्ड डॉग की जो संख्या है वो नहीं बढ़ सकी है। वैसे टाइगर और दूसरे जो बड़े कार्निवर्स हैं उनकी संख्या तो बढ़ गई है, लेकिन पता नहीं क्यों धोल की संख्या नहीं बढ़ सकी है वेस्टर्न घाट में प्रोटेक्टेड एरियाज के एक्सपेंड होने से। धोल के बारे में हम डिस्कस करें, ये देखो एपेक्स सोशल कार्निवर है। कार्निवर मतलब दूसरे एनिमल्स को खा के अपने पेट की भूख शांत की जाती है धोल के द्वारा, और आई you C N की रेड लिस्ट में इंडेंजर्ड कैटेगरी में आता है धोल। साइट्स जो कन्वेंशन है इस कन्वेंशन के अनुसार आता है अपेंडिक्स सेकंड में, और wild life act nineteen seventy two के अनुसार शेड्यूल सेकंड में आता है धोल। धोल देखो हाईली सोशल एनिमल है, मतलब झुंड में रहता है, अलग थलग नहीं रहता है। काफ़ी सारे धोल एक साथ रहते हैं, कोई रिजिड हायरार्की नहीं है। एक एक धोल की काफ़ी मल्टीपल फीमेल ब्रीडिंग पार्टनर्स देखने को मिलती हैं। हैबिटेट भी काफ़ी ज़्यादा डाइवर्स है धोल का, जैसे tropical dry forest, moist deciduous forest, evergreen and semi evergreen forest, temperate deciduous forest, boreal forest, dry thorn forest, grassland, scrub forest, mosaics, temperate steppes और एल्पाइन स्टेपी। डिजीज और पैथोजेंस की बात करें, धोल देखो काफ़ी ज़्यादा ससेप्टेबल है, मतलब खतरा होता है धोल को रेबीज से, canine distemper. Canine distemper virus देखो वही है जिसने गिर नेशनल पार्क और आसपास के एरिया में काफ़ी सारे एशियाटिक लायन को मारा था, तब ये वायरस सुर्खियों में आया था, कैनिन डिस्टेम्पर। इसके अलावा कैनिन पर वो वो वायरस और सैरकोप्टिक मैंज, ये सारे वायरसेस हैं, सारे डिजीज हैं जिनसे खतरा रहता है धोल को। सामान्यतः देखो ये सारे जो डिजीज हैं वो गांव के डोमेस्टिक डॉग्स में होते हैं जो कि रिजर्वर का काम करते हैं, उनसे ये डिजीज या फिर जो वायरस है वो ट्रांसमिट हो जाते हैं धोल में यानी एशियाटिक वाइल्ड डॉग्स में। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया धोल के बारे में। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल मिनिमम फ्रॉग के बारे में है। देखो मिनिमम फ्रॉग जो है बहुत ही छोटा फ्रॉग होता है, एडल्ट बॉडी का साइज होता है nine point seven M M और एडल्ट फीमेल का साइज होता है eleven point three M M. बिल्कुल अंगूठे के ऊपर देख देख सकते हो, इस प्रकार से बैठ सकता है मिनिमम फ्रॉग। बहुत ही छोटा साइज होता है। ये मिनिमम जो फ्रॉग है वो संबंध रखता है कोफिलिने सब फैमिली से और नेचुरली देखो ईस्टर्न मदगास्कर में पाया जाता है ये मिनिमम फ्रॉग। यहाँ पर देखो ईस्टर्न मदगास्कर में लो लैंड फॉरेस्ट में जो नीचे गिरे हुए पत्ते होते हैं जिसे लीटर कहा जाता है, वहां पर ये फ्रॉग मिलता है, मिनिमम फ्रॉग। आप लोकेशन देख सकते हो मदगास्कर की, ये मेनलैंड अफ्रीका है और यहाँ पे ये मदगास्कर आइलैंड कंट्री है, यहाँ पर मिलता है मिनिमम फ्रॉग। तो इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.